गाना कई लोग गाते हैं लेकिन महिलाओं से जुड़े मुद्दों को बताना अपने आप में कुछ अलग काम है इस तरह के चागरुक करने वाले अभियान की कौन सराहना नहीं करेगा इस बैंड ने कन्याकुमारी से लेकर कश्मीर तक धूम मचा रखी है अब तक ये बैंड 550 परफॉर्मेंस कर चुका है दरसल इस बैंड की परफॉर्मेंस के अलावा इसके गीत और बैंड का पहनावा इसे सभी बैंड से अलग दिखाता है भारत का पहला Mission Rock Band है जो महिलाओं के और बच्चियों के जो है जो समाजिक मुद्दे है जो बहुत सारी ऐसे परंपराएं है जिनको तोड़ना है कुछ ऐसे अंदर विश्वास जिनको तोड़ना है उसकी लड़ाई लड़ रहा है ये बैंड ये भारत का पहला Mission Rock Band है और ये महिलाओं से और बेटियों से जोड़े मुद्दे और जो भी समाजिक ऐसे मुद्दे है जिन पर आवाज उठाने चाहिए हम अपने गीतों के माध्यम से उठाते है 2010 से स्यात्रा को शुरू किया है और अभी तक जो है स्यात्रा में हम चलते जा रहे हैं ये सारे band members जो है वो एक मजबूत कड़ी है इस band की और अभी तक मैं जो लगता है भारत के अलग-अलग states में जा करके हम लोगों ने जो भी 500 शोज किये हैं और अगर जो अगर कहा जाए तो भारत के बाहर भी बैंड को रिकनाइस किया गया है हमारे कामों को लोग हमें प्रोचसाहन उन से मिलता है जब हमें हमारे काम के लिए प्रशंसा मिलती है और आपके चैनल के माध्यम से हम बहुत लोग की के लिए यह सारे गीत जो है वो एक आम लड़की एक आम महिला जो भी समाज में पूरे दिन में दिन चर्या हो proyecto जो उसमें जेलती हैं जो चिन से जूचती हैं जिन से लडाई लड़ती हैं जो इक लड़की हर एक महिला से जुड़ा हुआ हर एक गीत होता है। जितने भी लिरिक्स हैं, वो जो हम अपनी जिंदगी में या बैंड की जितने भी मेंबर्स हैं, निहारे का में एक नास भागया, पूर्वी सबी हम जो भी अपनी लड़ाई बाहर लड़ रहे हैं, सोसाइटी में उनसे जुड़े वे मुद्दे, कोई ना कोई अपना एक सवाल लेकर करके आता है, फिर वो एक गीत बन जाता है। साड़ी एक ऐसा पहनावा है, जो भारतिय महिलाओं की पहचान है। इस बैंड का संचालन सन 2010 से शुरू हुआ, और अब तक 50 से ज्यादा शहरों में ये बैंड अपनी परफॉर्मेंस दे चुका है। बैंड के सभी सदस्यों ने बताया कि इस बैंड से जोड़कर हमें बहुत खुशी मिलती है, तोकि इस बैंड में रहकर हमें समाज और महिलाओं से चुड़े मुद्धों पर परफॉर्म करने का मौका मिलता है। मेरी जंदगी फीमेल रॉक बैंड जो कि सिर्फ एक रॉक बैंड नहीं है, बलकि एक मिशन रॉक बैंड है। और हम ये मानते हैं, बरे गर्व के साथ कहते हैं कि ये भारत का पहला ऐसा अपने आप में अनुखा बैंड है, जिससे मैं सन 2015 से जुड़ी और पहली ही मुलाकात में मुझे ये समझ में आ गया कि संगीत मेरी सबसे बड़ी प्रेड़ना रही है जीवन में, कि जीवन में अ अनुभव है हमारा, 2015 से मैं जब से जुड़ी हु जाया माम के साथ में, हमारे बैंड के सभी मेंबरान के साथ में, तो वो बहुत ही अनोखा अनुभव रहा है और बहुत कुछ ऐसा हमने देखा है, लोगों से सुना है, जब हम बैंड परफॉर्म करते हैं, तो लगता है कि एक अच्छा काम करने के लिए अगर संगीत बहुत बड़ा हथियार हो सकता है, जैसे कि बहुत बड़े कवियों ने बहुत सारी ऐसी कविताएं लिखी और अलग जगाई लोगों के मन में, तो संगीत से एक जियोत तो जला ही जा सकती है, बैंड में जो मेरी शुरवात हु अभी आप सबसे ओलेगा, यह जो आपको लगता है कि जो आपको लगता है कि जो आपको के सौंग होते हैं, इसको जो लोग सुनते हैं, उनके अंदर से कैसा फीड़बैक मिलता है, तो कि यह जादा दर वुमें और इंटेट सौंग्स हैं, लेकर जो सुसाइटी के एक अच्छ लगा हमें, इस सुनाती हैं, तो यह जिसे लगता है कि मेरी जिंदीगी से ही है, तो हमें एक और पाइदान आगे बढ़ने का मोटीवेशन मिलता है, कि लोग बढ़ रहे हैं और आगे अपनी लाइफ में भी चेंज कर रहे हैं, एक इंसिडेंट है, एक छोटी सी लड़की थी तो वो भी हम लोगे पास है उसने बोला कि हमारे गाउं में भी पढ़ाई के लिए थोड़ा कम लोगों को परेद किया जाता है लेकिन मैं आपके गाने सुनके मुझे लग रहा है कि मैं सब को अपने साथ पढ़ने के लिए स्कूल लेके जाओंगी तो यह सब ज तो यह सब आपस में बाटते हैं शेयर करते हैं कुछ सीखते हैं उससे और उन्हें ही अपने गानों में उतारते हैं तो बहुत सी चीजे हैं जो बदलाव खुद में महसूस किया है पॉजिटिविटी इतना कॉंफिडेंस गलत चीजों के लिए आवाज उठाना तो यह सब देफिनेटली कुछ चेंजेस हैं जो हम सब में आये हैं इतने टाइम में